तमाम ऐसे पर्यटन स्थल हैं जो अपनी खूबसूरती के कारण प्रसिद्ध होते हैं, प्रख्यात होते हैं। लेकिन आज UP के एक ऐसे जिले की हम बात करेंगे, आप देख सकते हैं ये वही स्थान है जो अपने अजीबो-गरीब के कारण चर्चा में बना हुआ है। ये वही स्थान है जहां लोग jail ki roti पैसे देकर बड़े चाव से खाते हैं साहब, और ऊपर से सेल्फी भी लेते हैं। हम आपको कुछ ऐसी तस्वीर दिखाएंगे जो आपको भी बेहद खूबसूरत लगेगा। ये आप देख सकते हैं, ये पहली तस्वीर है जहां फांसी के फंदे का सामना करना पड़ता है, उसके बाद आप अंदर प्रवेश करेंगे। क्या नाम है आपका?
मेरा शंकर पड़ेगा नाम।
अच्छा, क्या कहेंगे, यहाँ किस लिए आए हैं?
बस एंजॉय करने restaurant में सेल्फी पॉइंट पे आए खड़े अंदर जाएंगे मेनू देखेंगे और जो चॉइस करेंगे खाया जाएगा।
तो jail ki roti है, तो jail ki roti खाने में कैसा लगता है?
जी। चलते हैं अंदर ट्राई करते हैं देखते हैं एक्सपीरियंस।
आपने सुना है इसके बारे में?
जी जी।
तो आइए सीधे हम अंदर ले चलते हैं। इस स्थान की क्या खासियत है जिस पर आज के युवा दीवाने हुए हैं। ये आप देख सकते हैं, ये वही स्थान है जहां युवाओं की काफी भीड़ उमड़ती दिखाई देती है। ये अपने अजीबोगरीब बनावट को लेकर युवाओं के दिल में बसा है, न केवल युवाओं को दीवाना भी बनाया है। क्या नाम है आपका?
विशाल।
विशाल जी जेलर हैं?
हाँ।
अच्छा, तो अभी किस लिए आए हैं, क्या कर रहे हैं आप?
हम लोग आए हैं घूमने के लिए।
कैसा लग रहा है?
बहुत बढ़िया।
तो यहाँ क्या क्या सुविधा है?
बहुत कुछ सुविधा है बहुत बढ़िया सुविधा है यहाँ पर। खाने से लेकर सब चीज़ और बहुत यूनिक भी है ये।
ये हथकड़ी किसको लगाया है?
ये भी इनका भी नाम विशाल है हमारे बड़े भाई है।
अच्छा, कैसा हथकड़ी लगा हुआ है, कैसा लगा है?
अच्छा लग रहा है।
अरे मेरे भाई हथकड़ी लगा है तो कैसे अच्छा लगेगा?
नहीं वो ऐसे ही मतलब अच्छा लग रहा है।
अच्छा,
आए हैं घूमने के लिए।
अभी jail में बंद है
<laughs> जी जी।
तो और क्या यहाँ कुछ नाश्ता पानी?
जी भोजन वोजन सब बढ़िया है यहाँ का।
अच्छा, jail का भोजन बढ़िया है।
जी।
तो और आगे क्या कुछ रहेगा यहाँ पे?
आगे और कुछ सब बढ़िया ही है। देखने में भी अच्छा है। जी।
तो पैसा वैसा भी देना पड़ेगा?
जी जी।
अरे आप तो jail ki roti भी खाओगे, पैसा भी दोगे।
जी।
तो ये आप देख सकते हैं यहाँ के युवा हैं जो इस जेल होटल के दीवाने हैं। ये युवा jail में आते हैं, हथकड़ी पहनते हैं और पैसा देकर इस jail ki roti खाना बेहद पसंद करते हैं। अभी कुछ लोग हमारे साथ बने भी हैं। अ, क्या नाम है भाई साहब आपका?
आशीष शर्मा।
कहाँ आए हैं अभी?
<clears throat> Jail hotel.
यार, यार कहाँ से आए हैं?
restaurant. यहीं से हैं, Ballia से।
अच्छा, तो हंस भी रहे हैं, क्या कहेंगे इस होटल के बारे में?
क्या कहेंगे देख ही रहे हैं।
jail का अन्न है, कैसा लग रहा है?
अच्छा लग रहा है।
यहाँ पैसा वैसा देने के लिए?
एकदम।
अच्छा अच्छा, फिर भी jail, अच्छा jail का आनंद ले रहे हैं।
पैसे से तो मिल रहा है। jail का भी आनंद हो रहा है। हाँ।
तो jail के आनंद में क्या क्या चीज़ है यहाँ पे जो jail की अनुभूति करा रही है आप?
jail की अनुभूति के लिए मैं एक ही थोड़ी ना सब लोग एंजॉय कर रहे हैं।
अच्छा, मतलब क्या क्या व्यवस्था है jail, कैसे लग रहा है कि jail है?
हथकड़ी भी है टोपी भी है और खाने के लिए डिश भी है।
अच्छा ये क्या नाम है आपका?
शुभम पटेल।
शुभम जी, क्या कहेंगे?
ये जेल होटल बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे हर चीज मतलब व्यवस्था है समय पे सब चीज मिल रहा है।
jail ki roti खाना लोग बहुत पसंद नहीं करते हैं, दूर भागते हैं, लेकिन आप लोग
कुछ लोग हाँ लेकिन कुछ लोग हैं इनको पसंद है इसलिए आ रहे हैं jail होटल में खाने के लिए। हाँ।
मतलब jail जाने से लोग डरते हैं, लेकिन आप लोग jail में आ करके और कैसा लग रहा है?
हाँ। नहीं तो हमको डर नहीं लग रहा है jail में पसंद ही है हम लोग का jail ही घर है।
अच्छा, ये jail घर है। <laughs> अच्छा, तो हथकड़ी आपको लगी?
हाँ लगी है ना एक बार लगी है।
अरे यहाँ पे हथकड़ी,
हाँ हाँ लगी है एक बार यहाँ पे लगी है अभी दूसरी बार बहुत अच्छा लगा था।
तो कैसा लगा था? अच्छा, मतलब वो वो jail की हथकड़ी बात नहीं कर रहा हूँ,
हम्म। नहीं नहीं नहीं, इसी जेल होटल की हथकड़ी।
उस jail के हथकड़ी से करीब नहीं ना है।
नहीं उससे नहीं है अभी।
अच्छा, तो यहाँ अच्छा लग रहा है।
हाँ यहाँ बहुत अच्छा लग रहा है।
और भोजन वोजन कैसा है?
भोजन भी बहुत बढ़िया है बहुत बेस्ट है। हाँ हम तो ballia से ही हैं।
कहाँ से आए हैं?
जी, मेरा नाम है विशाल वर्मा, पूर्व महामंत्री छात्र संघ प्रत्याशी टीडी कॉलेज और इस jail restaurant का ऑनर हूँ मैं।
कैसे विचार आया है और jail restaurant आपने खोल दिया और युवाओं को जो है हथकड़ी और फांसी के फंदे का सामना करा रहे हैं?
सबसे पहले तो ये जो jail हमारा है ballia के बागी क्रांतिकारियों के लिए जिन्होंने चित्तू पांडे, मंगल पांडे जैसे लोगों को समर्पित है और सोचा कि ballia बगावत के लिए जानी जाती है तो कुछ नया किया जाए ballia में। इसी विचार को रखते हुए हमने ये बागी ballia के लिए jail बनवाया है जो ballia के लोगों को समर्पित है। लोगों का बहुत सहयोग और बहुत प्यार मिला। लोग बहुत दूर-दूर से, रसड़ा से, बैरिया से, यहाँ तक कि दूसरे ज़िले मऊ, गाजीपुर से लोग आ रहे हैं और कह रहे हैं कि बहुत यूनिक है आपका restaurant और लोग बहुत प्यार दे रहे हैं, बहुत प्यार मिल रहा है लोगों का। जी, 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 जी। जैसे तो लोग jail जाने से बहुत डरते हैं, शायद ये ऐसा jail है जिसमें सब लोग खुशी से आते हैं, अपने बच्चों के साथ, परिवार के साथ लोग हथकड़ी लगवाते हैं, टोपी पहनते हैं, फ़ोटोज़ लेते हैं और लोगों में एक अलग सा उत्साह बना हुआ है जो हमें भी अच्छा लगता है और हमें और प्रेरित करता है कि हम और कुछ नया-नया करते रहें निरंतर।
आपके पीछे जो लिखा है Saat Khoon Maaf, ये क्या है?
जी। जी, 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 हमारा jail है जिसमें 7 खून, 8 खून सब माफ़ है। Saat Khoon Maaf का मतलब 7 Roti खाओ, 8 Roti खाओ, माफ़ हो जाएगा।
एक आदमी अगर Saat Roti हमारा खा गया तो उसे माफ़ है, वो सातों रोटियों का खून माफ़ कर देते हैं हम लोग, एक रुपया नहीं लेंगे अगर एक आदमी बैठ के Saat Roti हमारी खा गया तो। एक कारीगर सब अलग अलग जगह के है, कोई दमन से है, कोई अलग से, कोई रसबेरिया से है, कोई रसड़ा से, अलग अलग जगह के सब लोग हैं।
Ballia से सनंदन उपाध्याय, local18.